Aajtak Radio सुनता है सारा जहां।
हेलो, नमस्कार, मैं हूं खुशबू और आप सुन रहे हैं Aajtak Radio का weekly health podcast hello doctor.
Hello doctor.
Hello doctor Aaj Tak radio की एक खास सीरीज है जिसमें हम आपकी सेहत से जुड़े टॉपिक्स पर काम की जानकारी आप तक पहुंचाते हैं स्पेशलिस्ट डॉक्टरों से बात करके। यानी अलग अलग बीमारियों पर मशहूर डॉक्टरों का ज्ञान, उनकी सलाह घर बैठे आप तक पहुंचती है हर मंगलवार सुबह Aajtak Radio पर।
हर साल जब बारिश का मौसम जाने को होता है और सर्दियों के आने का समय होता है, उस समय एक बीमारी खूब तेज़ी से फैलती है, डेंगू। मच्छर के काटने से होने वाली ये बीमारी हर साल अगस्त से अक्टूबर के महीने में पीक पर होती है और इस साल तो डेंगू जिस रफ्तार से बढ़ रहा है वो आप जानते ही हैं। रोज़ नए रिकॉर्ड टूट रहे हैं। अभी Delhi में साल 2015 का रिकॉर्ड टूटा है। 2015 से भी ज़्यादा इस सीज़न में डेंगू के केसेस 5000 का आंकड़ा पार कर चुके हैं। 2020 में तो सिर्फ हज़ार के आसपास ही केस आए थे। तो मामला गंभीर है, आंकड़ों से साफ पता चल रहा है। जानकार इसके लिए कोरोना संकट से प्रभावित हुई स्वास्थ्य व्यवस्था को भी जिम्मेदार बता रहे हैं। वजहें जो भी हो, ये साफ है कि राजधानी Delhi से लेकर कई राज्यों में डेंगू संकट अब जानलेवा हो चुका है और अब तक नौ लोगों की मौत हुई है। अक्टूबर के बीच में ही खबर आई थी कि Delhi में इस साल डेंगू से पहले मरीज की मौत हुई, जो 35 साल की एक महिला थी। और इस दौरान जिसे एक चीज़ की खूब डिमांड बढ़ जाती है वो है प्लेटलेट्स। डेंगू सीज़न के दौरान हम अक्सर देखते हैं, आप लोगों ने भी देखा ही होगा कि कैसे लोग किसी डेंगू मरीज़ को प्लेटलेट्स दिलवाने के लिए जद्दोजहद कर रहे होते हैं। प्लेटलेट का कम होना एक ऐसा सिम्टम है जिससे ज़्यादातर मरीज़ डर जाते हैं और किसी भी हालत में हॉस्पिटल में एडमिट होना चाहते हैं। लेकिन ज़रा सोचिए, क्या सिर्फ डेंगू का खतरा तभी रहता है जब प्लेटलेट्स कम होते हैं या कोई और भी सिम्टम्स हैं जिस पर आपको गौर करने की ज़रूरत है? तो आज बात इसी पर, डेंगू के सिम्टम्स पहचानने से लेकर इसके इलाज पर बात होगी और इसके लिए आज हमारे साथ है SL रहेजा हॉस्पिटल महिम में इंटरनल मेडिसिन के सीनियर कंसल्टेंट डॉक्टर पारितोष बघेल। बहुत बहुत स्वागत है डॉक्टर पारितोष आपका Aajtak Radio के Hello Doctor के इस एपिसोड में, जहां आज हम बात करने वाले हैं डेंगू की और इससे होने वाली जो भी प्रॉब्लम्स है उसके कैसे इलाज है और ख़ासकर जो इसमें प्लेटलेट्स की कमी होती है उसको लेकर बहुत सारे मिथ्स होते हैं लोगों के मन में, वो भी आपसे क्लियर करेंगे।
बिल्कुल, धन्यवाद, धन्यवाद।
जी डॉक्टर, तो सबसे पहले एक बहुत ही बेसिक क्वेश्चन से स्टार्ट करती हूँ मैं, क्योंकि प्लेटलेट्स की डिमांड इस सीज़न में सबसे ज़्यादा रहती है। लोग थोड़ा सा भी ये प्लेटलेट्स डाउन होता है तो वो परेशान हो जाते हैं। तो यहाँ से शुरू करती हूँ मैं कि प्लेटलेट्स होते क्या हैं और ये हमारे नॉर्मल फंक्शनिंग के लिए कितनी इंपॉर्टेंट है।
तो प्लेटलेट्स जो है it is वो uh, हमारे खून जो हमारा खून जो होता है।
उसमें तरह तरह का फ्लू I mean उसमें फ्लूइड के साथ में अलग अलग तरीके के सेल्स होते हैं। जैसे कि खून में रेड सेल्स होता है जिसकी वजह से हमारा रंग खून का रंग लाल होता है। उसी तरीके से उसमें होते हैं प्लेटलेट्स जो एक तरीके के सेल्स हैं जिनका मेन काम है क्लॉटिंग करना। ब्लड अगर जैसे अगर कहीं कट जाता है तो उसमें से जो ब्लड लीक होता है उसको उसको बंद करने के लिए, उसको स्टॉप करने के लिए जो क्लॉट फॉर्मेशन होता है उसकी शुरुआत करने के लिए प्लेटलेट्स का रोल होता है। और ये जो प्लेटलेट्स हैं ये बॉडी में एक सीमित मात्रा में होती हैं जिनका नॉर्मल वैल्यू डेढ़ लाख से साढ़े चार लाख पर मिलीलीटर पर cubic millilitre millimetre of of blood होता है। मतलब डेढ़ से साढ़े चार लाख के बीच में आपका प्लेटलेट्स पर एमएल में होता है। तो ये हमारी प्लेटलेट्स हमारे बॉडी में होती हैं और इनका मेन रोल जैसा कि मैंने बताया क्लॉटिंग करना, यदि कहीं ब्लड कट हो जाए या कहीं हमें कट निर्माण हो जाए तो उसमें क्लॉटिंग करने के लिए प्लेटलेट्स का रोल होता है।
जी डॉक्टर साहब, तो आ, मैं ये भी पूछना चाहती हूँ कि डेंगू को क्या दुश्मनी है प्लेटलेट्स से? क्यों इस सीज़न में, खासकर डेंगू के सीज़न में प्लेटलेट्स सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट होता है डेंगू की वजह से, क्या वजह रहती हैं?
राइट तो डेंगू एक वायरल इन्फेक्शन है जो कि मच्छर के एक विशेष प्रजाति के मच्छर के काटने से होता है। डेंगू का जो मच्छर है वो एडिस इजिप्टी करके जाना जाता है और जब हमें कोई मच्छर जिसमें ऑलरेडी वो वायरस वायरस है, डेंगू वायरस, जब वो हमें काटता है तो हमें डेंगू होता है ना। डेंगू एक प्रकार का वायरल इन्फेक्शन होने की वजह से उससे होने वाले जो साइड इफेक्ट्स हैं, उससे होने वाले जो कॉम्प्लिकेशंस हैं, उसमें वन ऑफ द कॉम्प्लिकेशंस है कि प्लेटलेट कम होना। अब ये प्लेटलेट कम होना ड्यूरिंग वायरल इन्फेक्शन बहुत ही कॉमन है, किसी भी वायरल इन्फेक्शन में हो सकता है। लेकिन क्योंकि डेंगू एक बहुत कॉमन बीमारी है और वो जानलेवा भी साबित हो सकती है, इसलिए प्लेटलेट पर बहुत अधिक ध्यान रहता है लोगों का। और ये धारणा हो चुकी है कि यदि डेंगू है तो प्लेटलेट लो होना है और प्लेटलेट ही मेन एक लक्षण है जिसकी वजह से पेशेंट की सिचुएशन खराब हो सकती है, जबकि ऐसा नहीं है। Platelet is one of the एक एक एस्पेक्ट है डेंगू इन्फेक्शन का और प्लेटलेट कम डेंगू डेंगू होने पर प्लेटलेट डेफिनेटली कम होते हैं और प्लेटलेट जब कम होते हैं तो उस हिसाब से हमें उसका ट्रीटमेंट भी करना पड़ता है।
जी, अभी आप इस बात का जिक्र भी कर रहे थे डॉक्टर कि डेंगू कितना सीवियर होगा कितना नहीं होगा, उसका सिर्फ और सिर्फ प्लेटलेट से जोड़ देना ये सही नहीं है। सिर्फ प्लेटलेट्स ही एकमात्र पैमाना नहीं है डेंगू की सीवियरिटी को मापने का। तो यहाँ से आपसे ये सवाल मैं पूछना चाहती हूँ कि फिर और कौन-कौन सी वजहें रहती हैं जिसकी वजह से डेंगू सीवियर हो सकता है वक्त के साथ?
सो, डेंगू में प्लेटलेट्स कम होते हैं और प्लेटलेट्स कम होना एक सीरियस सिचुएशन है, ये हकीकत है। बट सिर्फ प्लेटलेट्स ही एक आ, आ, ऐसा पैरामीटर नहीं है कि जिसकी वजह से हम बोलते हैं कि पेशेंट सीरियस सीरियस है। बहुत सारे दूसरे पैरामीटर्स हैं, जैसे कि डेंगू में एक लीक सिंड्रोम हो जाता है, जहाँ से हमारे ब्लड वेसल्स में से सारा फ्लूइड अलग अलग डिफरेंट कंपार्टमेंट्स में शिफ्ट हो जाता है, जिसकी वजह से पाँव में सूजन, पेट में सूजन, पेट में पानी भरना, ये सारी चीजें हो सकती हैं। इसके अलावा सिमिलरली लंग्स में भी पानी भर सकता है, जिसकी वजह से सांस लेने की तकलीफ हो सकती है। तो बहुत सारे अलग पैरामीटर्स हैं, ना कि सिर्फ प्लेटलेट्स, जैसे कि हीमोग्लोबिन। यदि हमारा पेशेंट जिसको डेंगू हुआ है, अगर उसका हीमोग्लोबिन कॉन्सेंट्रेशन बढ़ते जा रहा है या उसका हिमेटोक्रिट जो कि पैक्ड सेल वॉल्यूम जो होता है वो अगर बढ़ते जा रहा है, इसका मतलब ये है कि वो सीवियर इलनेस की तरफ बढ़ रहा है, या तो कहीं से ब्लीडिंग हो रही है तो उसका मतलब है कि वो सीवियर इन्फेक्शन की तरफ बढ़ रहा है, या फिर उसको सांस लेने की तकलीफ हो रही है तो इसका मतलब ये है कि पेशेंट सीरियस है। प्लेटलेट्स एक फैक्टर है, यदि प्लेटलेट्स कम है तो that also indicates कि एक सीवियर इन्फेक्शन है, बट सिर्फ प्लेटलेट्स पे ही ध्यान देना डेंगू इन्फेक्शन में ये पूरी तरह सही नहीं है। बाकी बहुत सारी चीजें हैं जिसकी वजह से हम पेशेंट को सीवियर कैटेगरी में आ, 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 डाल सकते हैं इन अ पेशेंट जिसको डेंगू हुआ है।
जी अ, तो डॉक्टर मतलब ये कि अगर अच्छे खासा प्लेटलेट्स जिसको होता है मतलब जिनके पास होता है अ, 4 से 5 लाख मतलब अ, उनको भी ये सोचना अ, सही है कि मतलब अगर उनके प्लेटलेट्स बहुत बढ़िया है तो उनको अ, डेंगू नहीं होगा, क्या ये भी ऐसा अ, इसमें है?
राइट, सो देखिए, जैसे मैंने कहा कि डेंगू में नॉर्मल पर्सन में जो प्लेटलेट की uh, मात्रा होती है 1.5 लाख टू 4.5 लाख पर cubic millimetre, that is the normal value of dengue, normal value of platelets in our body. Dengue में प्लेटलेट्स की मात्रा कम होती है, बट ये जरूरी नहीं है कि पूरी तरह वो इतने रेंज में चला जाए कि आपको प्लेटलेट ट्रांसफ्यूजन देने की जरूरत पड़े। इसके अलावा बाकी जो वार्निंग सिम्टम्स है जिसका, जिससे हम अंदाजा लगा सकते हैं कि ये पेशेंट सीरियस है, जिसका प्लेटलेट नॉर्मल है फिर भी जो सिम्टम्स हैं जैसे कि सांस लेने में तकलीफ होना, जैसे कि severe fever, vomiting, loose motions होना, या फिर जिसको, जिसका पाँव में सूजन आ रही है, या एब्डोमिनल पेन होना, पेट में दर्द होना, जॉन्डिस जैसे होना, वॉमिटिंग सेंसेशन होना, ये सारे लक्षण हैं जिससे हम कैटेगराइज कर सकते हैं कि ये पेशेंट सीरियस है। किसी का ब्लड प्रेशर यदि फॉल हो रहा है और ब्लड और प्लेटलेट्स नॉर्मल है तो भी वो सीवियर डेंगू में क्लासिफाई होता है। सिर्फ प्लेटलेट्स एक आधार नहीं है जिसके बेसिस पे हम किसी को सीवियर डेंगू कहें।
तो फिर इससे डेंगू से होने वाली जो कॉम्प्लिकेशंस होती हैं और उससे फिर बचने के क्या उपाय हैं, आप लोग करते भी हैं जब आपके पास ऐसे पेशेंट्स आते हैं तो?
तो यदि डेंगू किसी को होता है तो सबसे पहले तो उसके लक्षण हमें जान लेने चाहिए कि जनरली फीवर, बॉडी एक और रैश, ये जनरली तीन चीजें हैं। और बॉडी एक बहुत सीवियर होता है, हेडेक, बॉडी एक बहुत सीवियर होता है। डेंगू को अगर बोला जाए तो दूसरा उसका नाम है कि ब्रेक बोन फीवर भी बोला जाता है। मतलब इतना हद तक दर्द होता है और ऐसा लगता है जैसे हमारी हड्डियां तोड़ी जा रही हैं, इस तरीके का हेडेक होता है, इस तरीके का बॉडी एक होता है। फीवर होता है, उसके साथ में कई पेशेंट्स जिनका जनरली उन पे बॉडी पे रैश आता है। किसी किसी को जब वो सीवियर हो जाते हैं तो उनको ब्रेथलेसनेस, उनका हीमोग्लोबिन इंक्रीज होना, उनके सूजन आना पाँव में, ये सारे लक्षण भी हैं जिससे कि ये सीवियरिटी इंडिकेट करते हैं। साथ में प्लेटलेट्स भी कम होती हैं। इससे बचने के लिए सबसे पहले तो ये है कि जैसे ही आपको यदि फीवर और बॉडी के सिम्टम्स हैं और आप देख रहे हैं कि घर में बहुत सारे अधिक लोगों को, दूसरे लोगों को भी यही सेम सिम्टम्स हैं या आपकी लोकेलिटी में ये सिम्टम्स और फीवर और बॉडी एक चल रहा है, इसका मतलब ये है कि ये कोई तो कॉमन बीमारी है जो किसी किसी मॉस्किटो की वजह से या कोई और जो फैल रही है, which is very common. यदि ऐसा है तो सबसे पहले आप अपना टेस्ट करवाइए, सीबीसी टेस्ट करवाइए, डेंगू टेस्ट करवाइए और उसके बेसिस पे आगे का डिसीजन लीजिए। यदि सिम्टम्स ठीक नहीं हो रहे हैं तो तुरंत डॉक्टर की सलाह लेके, प्लेटलेट्स सिर्फ एक चीज नहीं है जिस पे ध्यान देना है, बाकी चीजें भी देख के आपका डॉक्टर आपको एडमिट होने के लिए सलाह देगा और उस हिसाब से आपका ट्रीटमेंट शुरू होगा।
जी डॉक्टर, एक सवाल मेरा ये भी है, जैसे कि मैं पढ़ रही थी तो मुझे ये जानने को मिला कि अगर डेंगू किसी को मान लीजिए एक साल पहले हो चुका है और वो ठीक हो चुका है और इसी सीज़न में उसे दोबारा डेंगू हो जाए, जो अभी सीज़न चल रहा है उसमें अगर उसे डेंगू हो जाए दोबारा से, तो फिर वो बहुत ही उसके लिए अलार्मिंग सिचुएशन हो सकती है। तो ऐसे मरीज़ों को जिन्हें पहले भी इन्फेक्शन हो चुका है डेंगू का और वो फिर इस सीज़न में इन्फेक्ट होने वाले हैं या हो चुके हैं, उनको किस तरह की सावधानियां बरतने की ज़रूरत है?
बिल्कुल बिल्कुल सही कहा आपने। आ, ऐसा देखा गया है कि जिनको पहले डेंगू हो चुका है, यदि उनको दोबारा डेंगू होता है within a span of one two illness ज्यादा हो सकती है, उनका डेंगू के जो सिम्टम्स है वो सीवियर लक्षण हो सकते हैं उनके। तो यदि आ, किसी पेशेंट को पहले डेंगू हो चुका है और उसे दोबारा ऐसे सेम लक्षण नजर आ रहे हैं और उसका डेंगू पॉजिटिव टेस्ट करने के बाद में यदि डेंगू पॉजिटिव आता है तो उसने विशेष ध्यान देना है। यदि सिम्टम्स बढ़ रहे हैं तो उसने तुरंत मेडिकल एडवाइस लेना जरूरी है, आ, आ, क्योंकि उनको जिनको डेंगू हो चुका है उनको दोबारा सीवियर इलनेस के chances as compare to those people जिनको पहली बार डेंगू हो रहा है उससे अधिक हैं। इसीलिए यदि आपकी पहले हिस्ट्री ऑफ डेंगू है इन्फेक्शन, तो आपने सेकेंड इन्फेक्शन के दौरान जल्दी से जल्दी मेडिकल एडवाइस लेना, ये मेरा एडवाइस रहेगा। बाकी बचाव बचाव तो सिर्फ आपको मॉस्किटो से करना है, क्योंकि डेंगू सिर्फ मॉस्किटो के बाइट से ही, मॉस्किटो के काटने से ही फैलता है।
जी डॉक्टर, अभी जिस तरह से डेंगू को लेकर माहौल है बना हुआ है, उसमें लोगों में पैनिक क्रिएट होना एक आम बात है और इसी में लोग गलती कर बैठते हैं।
बिल्कुल सही कहा आपने कि पैनिक नहीं करना है, लेकिन इसमें एक बात ये है कि हम अपने ही लेवल पर दवाइयाँ यूज़ करने लग जाते हैं। हम हम थोड़ा सा बुखार आ गया तो हमने एंटीबायोटिक शुरू कर दी, पैरासीटामोल की डोज़ ज़्यादा ले ली, तो ये अपने ही लेवल पर इलाज कराने जब हम करना शुरू कर देते हैं तो ये फिर एक नई दिक्कत खड़ी कर सकता है। तो इसको लेकर आप क्या सजेशन देना चाहेंगे?
तो सबसे पहले तो यदि कोई इन्फेक्शन है, यदि आप ठीक नहीं है, आपकी तबीयत ठीक नहीं है, तो आप बेसिक घरेलू उपाय या फिर पैरासिटामोल, यदि बुखार आ रहा है तो पैरासिटामोल वगैरह लेना सेफ है, जो ओवर द काउंटर मेडिसिन है। पर एंटीबायोटिक का उपयोग लेफ्ट राइट एंड सेंटर बिल्कुल नहीं होना चाहिए, not from the patient also, not from the medical fraternity also. Antibiotic का यूज ओनली इंडिकेटेड कंडीशंस में होना चाहिए, क्योंकि एंटीबायोटिक्स का रोल पहले तो वायरल इन्फेक्शन में नहीं है। दूसरी चीज, एंटीबायोटिक अगर हम रैम्पेंटली यूज करेंगे, अगर हम लेफ्ट राइट सेंटर यूज करेंगे, तो उन एंटीबायोटिक्स का जो रेजिस्टेंस है वो निर्माण होगा और वो आगे चल के वो एंटीबायोटिक्स हमारे काम नहीं आएंगे। तो एंटीबायोटिक का यूज तो सभी ने जितना हो सके उतना कम करना चाहिए, इनफैक्ट नहीं होना चाहिए विदाउट मेडिकल सुपरविजन। दूसरी चीज, जैसे कि आ, कोई सिम्टम्स है उस पर रिलीव करने के लिए, जैसे बुखार के लिए पैरासिटामोल, ये स, ये ओवर द काउंटर लिया जा सकता है पेशेंट ने। घरेलू बुखार वगैरह कम करने के लिए या दर्द के लिए कोई मल्लम लेप वगैरह लगा रहे हैं, वो सब कर सकते हैं। लेकिन ये बात हमेशा ध्यान रखिए कि जब भी कोई सिम्टम्स है, अगर वो रिजॉल्व नहीं हो रहे हैं या फिर लक्षण बढ़ते जा रहे हैं, तो सबसे पहले मेडिकल आपने एडवाइस लेना जरूरी है, जिससे कि उसकी उसका इन्वेस्टिगेशन हो सके, जिससे कि उसकी जांच होके उसके ऊपर आगे का ट्रीटमेंट किया जा सके। जहां तक हो सके एंटीबायोटिक्स का सेवन या over the counter antibiotics avoid होनी चाहिए, नहीं लेनी चाहिए। पैरासिटामोल वगैरह ले सकते हैं only to the extent to to आपका जो सिम्टम्स को कम करने के लिए। उसके अलावा आपने तुरंत मेडिकल एडवाइस लेना जरूरी है।
जी डॉक्टर, तो अब थोड़ी बात उपायों पर हो जाए प्लेटलेट्स को लेकर। हालांकि ये एकमात्र पैमाना नहीं है जैसा आपने कहा, लेकिन इसका होना एक पर्टिकुलर अमाउंट में ज़रूरी है, वो भी लोगों में नहीं होता है। तो यहाँ पर प्लेटलेट्स बढ़ाने के क्या उपाय हैं, क्या कर सकते हैं?
या तो ये ये तो बहुत कॉमन है, हमने भी देखा है कि जब भी डेंगू हो जाता है तो कई बार पेशेंट्स पेशेंट्स के रिलेटिव सारे के सारे बेचारे परेशान हो जाते हैं कि सर प्लेटलेट्स कम हो रहा है, क्या करें, कैसे करें, क्या करें। और तो ये उस वजह से क्या हो जाता है कि बहुत डिमांड बढ़ जाती है, लोगों की एक्सपेक्टेशन भी रहती है कि प्लेटलेट थोड़ी सी भी ड्रॉप हुई तो you know anxiety level बढ़ जाता है। जैसे कि मैंने कहा डेढ़ लाख से साढ़े चार लाख से यदि अगर किसी का प्लेटलेट एक लाख, डेढ़ लाख या पचास हजार हो जाता है, तब भी बहुत पैनिक सिचुएशन हो जाती है पेशेंट्स में, पेशेंट्स के रिलेटिव में। तो मैं ये बात बताना चाहूंगा कि प्लेटलेट्स का जनरली हम बिलो ट्वेंटी थाउज़ेंड तक होने तक कोई रिस्क वाली बात नहीं है। अगर हम मेडिकल गाइडलाइंस के बारे में भी बात करें डेंगू रिलेटेड तो ऐसा है कि जनरली ट्वेंटी थाउज़ेंड के नीचे यदि किसी को अगर ब्लीडिंग हो रहा है तो ही हम प्लेटलेट ट्रांसफ्यूजन देते हैं। नहीं तो अगर पेशेंट को कोई सिम्टम्स नहीं है और प्लेटलेट्स टेन थाउज़ेंड के नीचे हैं, तभी ही प्लेटलेट ट्रांसफ्यूजन दिया जाता है, यानी कि प्लेटलेट हमें एक्सटर्नली ब्लड बैंक से लाके पेशेंट को दिया जाता है। जब तक ये लेवल्स के ऊपर आपका प्लेटलेट्स है, तब तक कोई घबराने की बात नहीं है। प्लेटलेट्स के अलावा बाकी लक्षणों पर ध्यान देना ज़्यादा ज़रूरी आ, आ, माना जाता है। तीसरी चीज, जो घरेलू उपाय हैं प्लेटलेट्स बढ़ाने के, ज्यादातर ये सारे उपायों का कोई साइंटिफिक बेस नहीं है। और जहाँ तक डेंगू या किसी भी वायरल इन्फेक्शन की बात की जाए तो प्लेटलेट्स अपने आप बढ़ते हैं, जैसे इन्फेक्शन का प्रभाव, जैसे उस बीमारी का या डिजीज का इफेक्ट कम होने लगता है तो प्लेटलेट्स अपने आप बॉडी बढ़ाती है। तो डेंगू में भी यदि वो जो पाँच से सात दिन का जो उसका जो कोर्स ऑफ इलनेस है, यदि उस दौरान प्लेटलेट्स ट्वेंटी थाउज़ेंड के ऊपर हैं तो कुछ करने की जरूरत नहीं है, अपने आप बॉडी जैसे रिकवर होगी प्लेटलेट अपने आप बढ़ते हैं। बाकी घरेलू उपायों की बात करें तो बहुत सारे लोग घरेलू उपाय में स्टार फ्रूट या फिर पपाया के पपाया फ्रूट या फिर पपाया पपाया जो प्लांट है उसकी जो पत्तियाँ हैं उसका रस पीते हैं। ये सारी चीजें घरेलू उपाय हैं बढ़ाने का, इसमें बहुत ज्यादा साइंटिफिक बैकग्राउंड नहीं है। अपने आप प्लेटलेट्स बढ़ जाएँगी जैसे ही डिजीज आपका रिकवर होगा।
जी डॉक्टर, ये तो प्लेटलेट्स बढ़ाने के उपाय हो गए। आखिरी सवाल मेरा आपसे एक ओवरऑल पूछना है कि डेंगू हमें ना हो, हम कोशिश तो करेंगे लापरवाही ना बरते, ये ना कहें, लेकिन कहीं से भी एक छोटी सी भी गलती हमें डेंगू की गिरफ्त में ले सकती है, तो ये हम आ ही ना, उसके लिए इस सीज़न में, क्योंकि विंटर सीज़न भी है, सीज़न में आ, क्या करने की ज़रूरत है? और
यस, तो जैसे डेंगू डेंगू एक वेक्टर बॉर्न डिजीज है, वो फैलता है एक मच्छर के काटने से, तो प्रिवेंटिव एस्पेक्ट्स हमेशा से ये ध्यान रखिए, हमें बचपन से भी पढ़ाया गया है कि prevention is better than cure. So हमेशा बचना, बचाव इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. तो मच्छर, क्योंकि ये मच्छर की वजह से है, तो मच्छर की वजह से हमने वो सारे उपाय करने होंगे जिससे कि ये जो मॉस्किटो है एडिस इजिप्टी वो पनपे नहीं, जिससे कि वो वो इन्फेक्शन फैले नहीं। तो ये जो मॉस्किटो है ये स, आ, पानी में, जो स्वच्छ पानी है उसमें ये ब्रीड करता है। तो हमारे घर में यदि कोई ऐसी जगह है जहाँ पानी जमा होता है, जहाँ इस मॉस्किटो की ब्रीडिंग होने की या इसको पनपने की गुंजाइश है, वो सारी चीजें हमने ऐसे पानी के जो स्टोर्स हैं वो सारे हमने क्लियर करने चाहिए। यदि आपकी लोकेलिटी में या यदि आपके घर में डेंगू के केसेस डेंगू के केसेस पाए गए हैं, तो आपने इस पे सर्च करना चाहिए और ऐसी सारी जगह जहाँ पे ये पानी जमा होता है उसको दूर करना चाहिए। तो ये पहली बात हो गई। दूसरी चीज है कि मच्छर के काटने से बचें, यूज करें जिससे कि यदि आपके एरिया में मच्छर है तो यूज करें, लॉन्ग स्लीव्स पहने जब जब भी आप ऐसी जगह पे जाएं जहां मॉस्किटो काटने की गुंजाइश ज्यादा है। एंटी एंटी मॉस्किटो रिपेलेंट्स जो है, जो मॉस्किटो रिपेलेंट्स क्रीम्स हैं वो आप अप्लाई करें। सो बेसिकली बेसिकली बस बचाव के लिए, बचाव करने के लिए तो आपको प्रिवेंट प्रिवेंशन के लिए आपको मॉस्किटो से बचना बहुत जरूरी है।
ये थे डॉक्टर पारितोष बघेल। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर। जैसा कि डॉक्टर ने कहा और इस बात पर बार बार जोर भी दिया कि डेंगू की सिवियरिटी सिर्फ प्लेटलेट काउंट से नहीं जुड़ी होती है। कोई भी कभी भी डेंगू से इन्फेक्ट हो सकता है और सिम्टम्स के बारे में जो डॉक्टर ने जिक्र किया उसका भी ख्याल रखें, घबराएं नहीं, बस कुछ भी लगे एक चेक करवाने भर की दूरी है। उम्मीद करती हूँ आपको ये पॉडकास्ट अच्छा लगा होगा। अगर आप किसी भी और बीमारी के बारे में, उसके इलाज के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारा ईमेल पता नोट कर लीजिए, radio at the rate Aajtak dot com. Hello doctor के ऐसे ही और एपिसोड्स को अब आप Hubhopper, Google podcast, Apple podcast, Spotify, Jio Saavn, Pocket Cast जैसे प्लेटफॉर्म्स पर भी सुन सकते हैं। मैं हूँ खुशबू, फिलहाल इजाज़त चाहूँगी। नमस्कार।
अपार हर्ष के साथ सभी सुनने वालों को सूचित किया जाता है कि वॉइस नोट में, आवाज में अपना रिएक्शन भेजना चाहते हैं और वो आसान भी है, बस बटन दबाइए भेजिए। तो नंबर है, लिख लीजिए कि निन्यानवे पाँच सौ तैंतीस दो सौ तैंतीस जीरो तीन।
जो लोग दूरदर्शन के अभ्यस्त हैं उनके लिए मैं पढ़ दूं इसको, नौ नौ पाँच तीन तीन दो तीन तीन शून्य तीन।
गुमशुदा तलाश केंद्र।
लेकिन ठीक है, इसमें मतलब तीन ताल का जो नंबर आपने बताया है उसमें पांच बार तीन आया है, तो याद तो बाकी पांच ही करने हैं।
हाँ। <laughs> तीन, तीन की भरमार है इसमें।
हाँ, तीन ताल में तीन की भरमार होनी भी चाहिए।